हेलो एंडिया लिमिटेड ने गेट 2022 के तुर जो मैनेजने ट्रेने एक विकेंस निकाली थी उसका कट अफ निकाल दिया जो स्लेक्टेड केंडिट से उनको मेल आया था प्रेफरेंस परने के लिए लोकेशन की और उनको मैडिकली के लिए बुलाया गया और अगर बात करें क सबसे हैं तो इसको कट ओफ देखते हैं अगर आप जोप्स वाले सेक्षन में जाओगे यहां रिक्रूट्मेंट ऑफ मैनेजमेंट ट्रेनी ऑन बेसिज ऑफ गेट 20 स्कोर का लिंक है और इसको खोलोगे तो आप ऐसा आएगा देखो यहां पर सारी डिटेल है जो भी गेट के वाले रिक्रूट्मेंट है डिटेल इड्टाइजमेंट है फिर जो जो अपडेट आ रही है यहां वो अपडेट कर देते हैं तो देखो डिसिप्लिन भाइस कट ओफ मार्क से यहां पर्भी चेक करो जिखो माइनिंग सबसे एं कितना लो है इसका मीनिनिंग में में औरी और यहां पर 639 लोग बुलाएं माइनिंग में लोगों ने भरा ही नहीं है फॉर्म भरा ही नहीं है इसलिए इसलिए कम कट ओफ है और यह सिविल का देश को ठीक है अन्रिजर्व की डवल्यूस हर ब्रांच का हर कैटेगर कट ओफ है और अगर इलेक्ट्रोनिक्स में बात करे यह 230 यह 230 इसके बीच में और अगर हम इलेक्ट्रोनिक्स में सीट्स देखें अन्रिजर्व में टोटल 120 सीट्स ही इसमें 108 लोग बुलाएं और सिविल में 158 पूरे लोग बुलाएं इसमें 43 44 मतलब कम लोग ही बुलाएं 1 रिश्व 1 मैक्सिमम उससे थोड़े कम यह हो सकता है कोई category में कम लोगों ने अप्लाइ किया हो है तो अगर देखा जाए अन्रिजर्व में 51 सीट्स हैं वर्ट हमारा rank कितना गया है अन्रिजर्व में 220 230 फिट में 50 लोग चाहिए थे 220 rank गया तो इस मिट मिन्स बीच में बहुत लोगों ने अपलाइं ने किया लोग कम अप स् सब के कट आफ देख सकते हो यह सिस्टम और एड़ी पी है कंप्यूटर साइंस के स्कॉर पर ठीक है तो यह कट आफ है और अगर देखा जाए वन को बलाया है तो इन में से काफी लोग ऐसे होंगे जो लेड़ी कहीं नहीं करेंगे इसलिए सीट्स खाली रहने वाली तो चांस जैसे अगर लास्ट येर गेट 2021 के हिसाब से देखा एंटीपीस ने पांच लिश्ट निकाली नहीं तो अगर ऐसा ही हो तो बहुत अच्छी बात है तो सब कोई काफी पीछे तक जाएगा कट और जो कंडिडेट की थोड़ा सा कट आफ के पीछे ही है उनको लगता है तो कि सेक्ट नाम आ जाएगा विकूस यह काफी लंबा हो जाता है अभी इनोंने फिर्श्ट लिस्ट लोगों को बुलाया है अब उनको प्रेफरेंस लिस्ट प्रेफरेंस अमंगवाई हों से फिर इनकी डोकुमेंट वेरिफिस बुलाएंगे फिर उनको ओफर लैटर बे आपको जो अपने आपके हाद में उफर लैटर नहीं आ जाता प्रेफरेंस नहीं चोड़ने चाहिए अगर आप कर रहे हो अनलेस अगर आप आप आइटी में हो लेड़ी एमटेक कर रहे हो वहाँ पर तब प्रेफिस चोड़ दिये फिर वह अलग बात है ठीक है तो सैक्ड